हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो आज हम बात करेंगे India tour of West Indies के टी ट्वेंटी दूसरे मैच की, जो खेला जाएगा एक अगस्त 2022 भारतीय समय अनुसार आठ बजे शाम को। वेन्यू रहेगा पार्क वार्क और ये किड्स में खेला जाएगा। ठीक है, तो बात करेंगे इसके बारे में। तो पहले सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं प्लेइंग इलेवन पर। प्लेइंग इलेवन क्या क्या रहेगी। तो वो प्लेइंग इलेवन में ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे। जो प्लेइंग इलेवन लास्ट में खिलाई थी इन लोगों ने, याद होगा आपको भी, एक ही टी ट्वेंटी हुआ है जो कि इंडिया ने जीता है। तो जो इंडिया की सेम प्लेइंग इलेवन थी वही खेलेगी। रोहित शर्मा और सूर्य कुमार यादव ओपनिंग कर सकते हैं। वन डाउन पर रहेंगे श्रेयस अय्यर, सेकंड डाउन पर यानी दो नंबर पर खेलने आएंगे ऋषभ पंत, फिर हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, दिनेश कार्तिक, यानी सात नंबर तक इनकी बल्लेबाजी है। इसके बाद रविंद्र चंद्र अश्विन और रवि बिश्नोई, भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, ये इनकी बॉलिंग रहेगी। अब एक बार नज़र डाल लेते हैं प्लेइंग इलेवन वेस्ट इंडीज पर कि वेस्ट इंडीज़ की प्लेइंग इलेवन क्या क्या रहेगी। तो सबसे ऊपर काइल मेयर्स हैं और ब्रूक्स हैं, जेसन होल्डर हैं और निकोलस पूरन हैं जो कि कप्तान भी हैं, रोवमैन पॉवेल हैं, सिमरन हेटमेयर हैं। ये छः प्रॉपर बल्लेबाज हैं। बाकी नीचे भी हैं जो ऑलराउंडर हैं और जो बैट्स घुमा लेते हैं। अकील हुसैन, अल्जारी जोसेफ, ओडेन इसमें जो कि ऑलराउंडर हैं, कीमो पॉल ऑलराउंडर हैं और मैक ओवाई, ठीक है ना, मैकाई भी बहुत अच्छे हैं, ओवे मैकाई जो बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं। तो अभी हम बताएंगे आपको जो मैंने हाईलाइट्स करे हुए हैं इंडिया की तरफ से और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से, ये वो प्लेयर हैं की प्लेयर जो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ये मैं इसलिए करता हूँ अपनी वीडियो में जिससे कि आपको हेल्प मिले प्लेइंग इलेवन जो खेलते हैं अपनी प्लेइंग इलेवन DREAM11 बनाने के लिए। तो रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, हार्दिक पांड्या, चार मैंने बल्लेबाज उठाए हैं इंडिया की तरफ से। रवि बिश्नोई और भुवनेश्वर कुमार ये बॉलर उठाए हैं। दूसरी तरफ आ जाओ, दूसरी तरफ से मैंने पांच उठाए हैं। मेयर्स हैं, ब्रूक्स हैं, निकोलस पूरन हैं, ये बल्लेबाज हैं, अकेला हुसैन और अल्जारी जोसेफ, ये मैंने बॉलर उठाए हैं। तो टोटल इलेवन हैं जो की प्लेयर जो अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे। ज़रूरी नहीं है आप यही DREAM11 बनाएं, आप अपना इन ग्यारह में से नौ आठ जो भी लेना चाहें आप प्लेयर ले सकते हैं, ये अच्छी परफॉर्मेंस देंगे। अब बात कर लेते हैं एक बार pitch report की। देखो pitch report park Warner Park East Kitts, आपको पता होगा एक मतलब चेस को सपोर्ट करने वाला ग्राउंड है, थोड़ा चेस को सपोर्ट करता है। आपको दिखा भी रहा होगा अभी टोटल इस पर इंटरनेशनल आठ मैच खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट सिर्फ दो मैच जीती है, बैटिंग सेकंड यानी चेस करने वाली टीम छः बार जीती है, यानी कि चेस करने वाली टीम का पलड़ा यहाँ पर भारी रहता है। अब एवरेज स्कोर की बात करें फर्स्ट बैट के तो एक सौ अट्ठाईस है, हाईएस्ट स्कोर की बात करें इंग्लैंड का है एक सौ बयासी रन पर छः विकेट, यानी कि यहाँ पर एक सौ पैंसठ एक सौ सत्तर रन भी एक फाइट वाला स्कोर माना जाता है, अच्छा स्कोर माना जाता है। ठीक है, और जो सबसे लोएस्ट स्कोर रहा है वो वेस्ट इंडीज का ही है, जो कि पैंतालीस रन पर ऑल आउट हो गई थी।
अब एक बार हेड टू हेड की बात कर लेते हैं टी ट्वेंटी मुकाबले में वेस्ट इंडीज और इंडिया के बीच जितने भी हेड टू हेड हुए हैं टोटल बीस मुकाबले हुए हैं, ठीक है ना, जिसमें इंडिया ने जीते हैं तेरह, ये सिर्फ वेस्ट इंडीज की बात चल रही है, इन वेस्ट इंडीज, और वेस्ट इंडीज ने जीते हैं छः, और एक मैच रहा है नो रिजल्ट, यानी कि इंडिया का जो विनिंग परसेंटेज है वो 65 परसेंट है, वेस्ट इंडीज का जो विनिंग परसेंटेज है वो 30 परसेंट है। और फर्स्ट मैच जो मैं रिकॉर्ड बता रहा हूँ ये बीस, पहला मैच खेला गया था 2009 में इस रिकॉर्ड के आधार पर, और लास्ट जो प्लेड हुआ है अभी मैच खेला गया है फरवरी 2022, यानी ये जो रिकॉर्ड है 2009 से है, क्योंकि आपको पता होगा तभी से ये टी ट्वेंटी स्टार्ट भी हुआ है समथिंग 2008-9 से, ठीक है। तो ये तो हेड टू हेड है, इसमें क्लियर दिख रहा है कि इंडिया का पलड़ा भारी रहने वाला है। तो अब बात करते हैं हु विल विन या विनिंग परसेंटेज की, भाई किस टीम, कौन सी टीम जीत सकती है। तो अकॉर्डिंग टू मी इंडिया का जो मैं विनिंग परसेंटेज मानता हूँ इस मैच में 75 परसेंट है, और वेस्ट जीतने के चांस यानी पचहत्तर परसेंट है, विंडीज के जीतने के चांसेस में 25 परसेंट है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इंडिया जीत गई है मैच, ठीक है ना, ये मेरी अपनी प्रिडिक्शन है। दूसरी चीज़ ये है कि अभी इंडिया एक जीरो से जीत चुकी है सीरीज, तो ये वाला मैच अच्छा होगा, पूरी अच्छे होने की उम्मीद है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे बेल आइकन को एक बार ऑन कर दें, दबा दें उसे, जिससे कि कोई भी notification वगैरह हो न्यू वीडियो का तो आपको मिल जाए। सबसे ज़रूरी चीज़, टेलीग्राम और व्हाट्सअप पर हमारी विनिंग टीम आती है, तो व्हाट्सअप नंबर हमारा ये है eight four four seven nine three five three nine seven, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, इसे नोट कर लें। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। किसी भाई को दिक्कत आती है डिस्क्रिप्शन से वीडियो मतलब टेलीग्राम ज्वाइन करने में, बहुत सारे भाई बोलते हैं कि राजा भाई ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं हम, आपका ओपन नहीं हो रहा है लिंक, तो डायरेक्टली मेरा नंबर का स्क्रीनशॉट ले लो, आपके सामने है डिस्प्ले पर, या इसे लिख लो और डायरेक्टली मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर दो। मैं व्हाट्सएप के थ्रू आपको अपना टेलीग्राम का चैनल का लिंक शेयर कर दूंगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।